प्रणजिल फॉर्म टेग्विंगलाव.com और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा जी एफ डबलो के बारे में जी एफ नहीं जी एफ डबलो के बारे में एक्साइटेट नहीं ठीक है इस वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मुझे लगा काविसा लोग इसके बारे में अभी नहीं जानते क्योंकि मैंने अपने कुछ गीक फेंट से पूचा था जिनको हर्ची मौलूम रहती है उनको भी इसके बारे में नहीं मौलूम था और जो मैंने खुद पहली बार लगों चाहिए छोग विडियो बिcamak विडियो स्था और अब लोगों वोन दो को और चाहिए इसके बारे में तो यहां Conference क्सान सुन को सब्सक्राइब को हम स्थे आइस जतएं हम भी महत चैनल को चैनल ब्सक्रां सब्सक्राइब 3 सबसे में लोग जान लेते हैं कि GFW अखरकार होता क्या है अखरकार क्या है GFW, तो GFW होता है, क्या होता यार, यह कुछ भी अशनल आगा नहीं So guys, GFW का फुल फॉम है, Great Firewall of China हाँ guys, Great Firewall of China कुछ लोग में इस GFW को यह अला समझा होगा नहीं बाद तो हम लोग गला समझ रहे हो, वापस आओ गला समझ रहे हो, यह वो नहीं है, यह है So guys, तो लोग जीएफ़ डबलो को एक ऐसा नेटवर्क समझ लो या फिर ऐसी शेल्ड समझ लो, जिसके अंदर चाइनिस गवर्मेंट चाइना के हर एक इंसान के इंटरेट यूसेज की उपर नज़र रखती है, उसको मॉनिटर करती है, फिल्टर करती है हाँ guys, उनके इंटरेट यूसेज पर चाइनिस गवर्मेंट चाथी है कि चाइना जित्ते भी लोग है उन्हीं के साब से internet use करें और इसलिए चान्या गवर्मेंट लोग को ऐसा internet use करने देती है जैसे की वो चाहती है और इसलिए चान्या के internet loss बड़ाधा सक्त है और जो कोई भी इन loss को तोड़ता है उसको उसकी गलती का फल भी मिलता है लेकिन हाँ ये फल मीठा नहीं कड़वा होता है मीठा कुन दे गाया है समझो और गाइस एक और चोकाने का नहीं बात ये है कि चाइना में Facebook, Google, Instagram, Twitter और बहुत सारे Apps बैंड है हाँ गाइस मैं जूट नहीं बोलता है इस तब बैंड है वहाँ पे और इनको ये लोग यूज नहीं कर सकते ऐसा इसलिए हुआ कि जब इन एप्स को चाइना ब्लांच किया जा रहा था तब चैनिस गोवर्मेंट ने कहा कि हम लोग को सारे एक्सेस चाहिए इस एप्स की उपर और हम लोग देखने चाहते हैं कि लोग क्या सर्च कर रहे हैं क्या सेंट कर रहे हैं क्या सपोर्ट कर रहे हैं और किसी को सपोर्ट कर रहे हैं तो लोग इसकी उपर एक्सेस मांग रहे थे लेकिन इसको माना कर दिया और उसका फल तो लोग समझी गा होगे सब्सक्राइब कर दिया और कहा चल बहुत अच्छे समझ गया होगी कि चानला के इंटरेट लोग जादा सक्त हैं अगर चानला के लोग इंटरेट यूजी नहीं करते हैं वो लोग यूज करते हैं लेकिन पर 24-7 नज़ा रखी जाती है कि लोग क्या कर रहे हैं क्या कुछ क्योंकि इतने साहे लोग हैं अब चानला के प्रधान मंत्री थोड़ी ना बैठेंगे देखने के लिए कौन क्या कर रहा है उनको और भी काम है यार वो यही थोड़ी ना करते रहें कि कौन क्या कर रहा हो और इसलिए बहुत सारे पुलिस ओफीसर को अपॉइंट किया गया चानला के लोग VPN यूज करते हैं तो लाकि लोग उन साइट को भी एकसिस कर पाएं जो वहां पर ब्लॉग है और इसलिए चानला वाड में सेकेंड नमबर एक कंट्री है जो सबसे आदा VPN यूज करती है सबसे बड़ा रास्त तो उसका याई है क्योंकि इस साहे लोग उसको VPN यूज करते हैं ताकि हो लोग एक्स्ट्रा साइट यूज कर सकें जो साइट ब्लॉग ड़ाओं को यूज कर सकें यह उसका सबसे बड़ा कॉज है लेकि रिसेंटल एक न्यूस सामने आई थी कि चैनल सारे VPN को ब्लॉग करने वाला है ताकि लोग इन वीप्यां को यूज लेकिन अब देखो कि होता क्या यार किसली साल भी यही न्यूस आई थी लिए कुछ लिंक किया गया देखते हैं साल क्या होता है लेकि तुम लोग पैसे कुछ लोग अभी भी सोच रहोंगे कि अगर यह सब फेस्बुक गूगल इंस्टाग्राम सब ब्लॉग डेंस चाइन बिल्कुछ सेट उसेप क्लोन गनाकर रखा है जिसके बारे में सब कुछ मैं जानता था जितना मुझे पदाचला था सब कुछ मैं आपको बता दिया अगर और और पूस पदाचले का फ्यूचर में तो लोग बता जाओंगा तो यहार आप लोग देखा कि इंटरनेट की कि लोग अपने साथ कुछ करने सकते हैं लोग चाइना के सारे रूस को ब्रेक किया था और लो सजा पड़ी उस लोग को मार दिया गया काफी आदा वहां पर सीरियस मुद्दा है यह तो इसके बारे में सब कुछ आपको बताय दिया तो आज की वीडियो में इतना ही तो यही लोग पास हम लोग जल्दी इसकर दो जिन लोग अपडेट वाला वीडियो देखा था वो लोग जानते हैं कि आने वला है तो सुन लो आज की मुजिक मैं मिल तो आप से नेक्स वीडियो तो तक के लिए बाए